डियर स्टूडेंट्स, मैं भुवनेश चंद Mathur आपके साथ हूँ आशीष सिंह लेक्चर से। आज हम क्लास 9th का बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही अच्छा चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, पालमपुर गांव की कहानी। ये हमारे अर्थशास्त्र का पहला चैप्टर है। सबसे पहले मैं शुभकामना देता हूँ 9th class के विद्यार्थियों को, अर्थशास्त्र आप पढ़ने जा रहे हैं। अर्थ का मतलब होता है किसी भी रूप में पैसा हो तो उसकी हम अध्ययन कर रहे हैं तो वो बन गया अर्थशास्त्र, पैसे का शास्त्र है। ठीक है, <clears throat> चलिए अवलोकन करते हैं कुछ बातें कि हम आखिर इसमें अर्थशास्त्र में है क्या। हम कई चीज़ें खरीदते हैं, कहाँ बनी होती हैं, उन्हें कौन बना रहा है। ठीक है, ज़मीन की आवश्यकता किसको नहीं है, उस पर श्रमिक काम करते हैं। खेत चाहिए होता है, खेत के लिए हमें ट्रैक्टर, बीज वगैरह वगैरह बहुत सी चीज़ों की आवश्यकता होती है, कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। उत्पादन हो जाता है फसलों का, तब हम बेच कर आते हैं, उससे हमें पैसे की प्राप्ति होती है। आगे के सारे काम पैसे से चलते हैं। क्या कोई वस्तु हमें इस दुनिया में फ्री में मिल रही है, मुफ्त में? आप कह सकते हैं हाँ, हवा है, पर आप गौर से देखेंगे कुछ भी फ्री नहीं है। इसी बात को पढ़ने के लिए हमने प्लान किया है पालमपुर गांव की कहानी। देखिए, कुछ ना कुछ हमारा अर्थशास्त्र पढ़ने का उद्देश्य है। क्या है, एक कहानी के माध्यम से हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस कहानी का उद्देश्य उत्पादन से संबंधित कुछ मूल विचारों से परिचय कराना है। उत्पादन यानी पेन अगर मेरे हाथ में तो ये किसी ने मेरे लिए बनाया होगा, तो मैंने इसको खरीद लिया और ये मेरे काम आ रहा है। ठीक है, और ऐसा हम एक काल्पनिक गांव समझने भर के लिए पालमपुर की कहानी के मीडियम से कर रहे हैं, माध्यम से कर रहे हैं। ठीक है, पालमपुर में क्या है प्रमुख क्रिया? खेती, जबकि अन्य कई क्रियाएं जैसे कि लघु स्तरीय यानी छोटे स्केल के विनिर्माण, कुछ खरीद बनाना, लकड़ी का फर्नीचर, डेयरी आप जानते हैं, <coughs> परिवहन जैसे छोटे ट्रक भी आपने देखे होंगे, हाफ बॉडी, बड़े ट्रक भी हैं, जीप भी चलती हैं हमारे भारत के गांवों में, ठीक है, आदि सीमित स्तर पर की जाती हैं, है ना। इन उत्पादन क्रियाओं के लिए के मा के लिए विभिन्न प्रकार के संसाधनों की आवश्यकता होती है। जैसे कि हमें क्या-क्या चाहिए होगा, प्राकृतिक संसाधन चाहिए होंगे, पहली बात, कुछ मानव निर्मित वस्तुओं की आवश्यकता होती है। ये खेतीबाड़ी में ट्रैक्टर है, छोटे छोटे औजार हैं, मानव निर्मित है। मानव प्रयास, हम लोगों का श्रम चाहिए खेतीबाड़ी में। कुछ पैसे की भी ज़रूरत होती है शुरू में, है ना भाई। पहले पहले अगर हम कोई फसल बोना चाहते हैं उसके लिए हमको बीज लेने हैं, खाद लेनी है, छोटे मोटे औजार लेने हैं। अगर डीजल से चलता है पंप तो डीजल लेना है, पंप की मरम्मत करानी है। हम्म, इतनी सारी चीज़ों की आवश्यकता है। पालमपुर की कहानी बहुत रुचिकर है और हमें पता पड़ेगा कि गांव में इच्छित वस्तुओं और सेवाओं को उत्पादित करने के लिए विभिन्न, मैं जोर दे रहा हूं, विभिन्न संसाधन किस प्रकार इकट्ठे किए जाते होंगे, कैसे उनका व्यवस्था की जाती है। ये व्यवस्था ही अर्थशास्त्र है। तो हम चल रहे हैं एक कहानी में जिसका नाम है पालमपुर। पालमपुर गांव की कहानी हम पढ़ रहे हैं, बहुत रुचिकर है, अच्छी है। पालमपुर आसपास की क्या है परिचय दे रहा हूं मैं अभी पालमपुर का, कि पालमपुर आस पड़ोस के गांवों और कस्बों से भली भांति क्या है, जुड़ा हुआ है। चाहे सड़क छोटी है या थोड़ी बड़ी है, <clears throat> ठीक है, लेकिन जुड़ा हुआ तो है। एक बड़ा गांव कौन है पास में? रायगंज। पालमपुर से कितनी दूर है? तीन किलोमीटर की दूरी पर है, यानी एक गांव से थोड़ा एक गांव और जुड़ा हुआ है। प्रत्येक मौसम में यह सड़क गांव को रायगंज और उससे आगे निकटतम छोटे कस्बे शाहपुर से जोड़ती है। गांव में हम जानते हैं बारिश के मौसम में बहुत पानी भर जाता है, आपने महसूस किया होगा। इस सड़क पर गुड़ और अन्य वस्तुओं से लदी हुई बैलगाड़ियां, भैंसा बग्गी से लेकर अन्य कई तरह के वाहन कौन-कौन से कॉमन हैं? मोटरसाइकिल, जीप, ट्रैक्टर, ट्रक देखे जा सकते हैं, क्योंकि ये कुछ लोग तो अपने दोपहिया वाहन से सवारी कर लेते हैं, आना जाना कर लेते हैं। बैलगाड़ी भी हमारे भारत देश में कॉमन है, ट्रैक्टर हैं, आप मैंने आपको पहले कहा कि जीप भी चलती हैं, सवारियां भर भर के वो ले जाते हैं। इस गांव में विभिन्न जातियों के लगभग साढ़े चार सौ परिवार पहले से रहते आए हैं और अधिकांश भूमि के स्वामी उच्च जाति के अस्सी परिवार हैं। साढ़े चार सौ में से अस्सी उच्च जाति के परिवार हैं। उनका क्या है, उनके मकान जिनमें से तो कुछ बहुत बड़े हैं, ईंट और सीमेंट के बने हुए हैं। दूसरा, अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या गांव की कुल जनसंख्या का एक तिहाई है, वन थर्ड। <clears throat> मतलब डेढ़ सौ परिवार के आसपास। और वे गांव के कोने में काफ़ी छोटे घरों में रहते हैं जिनमें कुछ मिट्टी और फूस के बने हैं। तो ये हम क्या अर्थव्यवस्था, अर्थ की बात कर रहे हैं, आर्थिक परिस्थिति गांव में किस तरह की है, ठीक है। उच्च परिवारों की कंडीशन, परिस्थिति पैसे को लेके अच्छी है। कुछ हमने देखा अनुसूचित जाति के परिवार गांव के बाहर की तरफ रहते हैं, उनके कच्ची मिट्टी और फूस के झोंपड़ियाँ बनी हुई हैं। लेकिन एक बात अच्छी ये है कि अधिकांश के घरों में बिजली है, तो ये बहुत बड़ी सहूलियत है। और क्या है आगे, खेतों में सभी नलकूप बिजली से चलते हैं, बहुत ही खुशी की बात है, खेतों में सभी नलकूप बिजली से चलते हैं। और अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब सौर ऊर्जा से चलने वाले भी नलकूप भारत सरकार किसानों को डायरेक्ट भी दे रही है, है ना। तो ये यहाँ पे डीजल से चलते हैं, ठीक है, <laughs> बिजली से चलते हैं, ठीक है। और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के छोटे कार्यों के लिए भी किया जाता है। हम क्या कर रहे हैं, पालमपुर का परिचय कर रहे हैं। पालमपुर में दो प्राइमरी स्कूल हैं, प्राथमिक विद्यालय हैं, और एक हाई स्कूल है। गांव में एक राजकीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भी है और एक निजी औषधालय भी है, जहाँ पे लोग स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं, ठीक है। अब ये जितना भी हमने चर्चा की है, उपयुक्त विवरण से ये स्पष्ट हो गया कि पालमपुर में क्या-क्या है। सड़कों, परिवहन के साधनों, बिजली, सिंचाई, विद्यालय, स्वास्थ्य केंद्रों का पर्याप्त विकसित तंत्र है। 2021 में हम एक गांव का केस पढ़ रहे हैं। उस गांव में सड़कें हैं, आपस में जुड़े हुए हैं गांव, परिवहन के साधन उपलब्ध हैं, जीपें चल रही हैं, सड़क भी ठीक ठाक है, बारह मास काम करती है, बिजली आई हुई है, सिंचाई के साधन हैं, विद्यालय है, स्वास्थ्य केंद्र है। इन सुविधाओं की तुलना आप अपने निकट के गांव में उपलब्ध सुविधाओं से भी कर सकते हैं, ताकि और बेटर आपको ये समझ में आ जाए। क्योंकि पहला चैप्टर है अर्थशास्त्र का, इसको बहुत अच्छी तरह से हम कर रहे हैं। देखिए, एक काल्पनिक गांव, काल्पनिक है, पालमपुर की कहानी हमें किसी गांव में विभिन्न प्रकार की उत्पादन संबंधी गतिविधियों के बारे में बताएगी। हमारा रुचि किसमें है? विभिन्न प्रकार की उत्पादन संबंधी गतिविधियों। भारत के गांव में खेती उत्पादन की प्रमुख गतिविधि है। गांव में हम जानते हैं भारत का गांव है तो खेती की बात तो होगी। हम्म, अन्य उत्पादन गतिविधियों में जिनमें गैर कृषि क्रियाएं कहा गया, क्या कहते हैं हम? गैर कृषि क्रियाएं। हम्म, जैसे लघु विनिर्माण, छोटी वस्तुओं का उत्पादन बनाना करना कहते हैं। परिवहन में भी बहुत लोग लगे हुए हैं कि भाई जीप चल रही है तो जीप को कोई ठीक करने वाला मैकेनिक मिस्त्री भी होगा गांव में।
गांव में कोई कुर्सी टेबल और हल की रिपेयर करने वाला भी होगा। बिजली आई हुई है तो बिजली के पंप हैं तो बिजली की रिपेयर करने वाला भी कोई ना कोई कारीगर मिस्त्री आसपास जरूर मिलेगा। दुकानदार, दुकानें बहुत मिलेंगी। आजकल तो मोबाइल टॉपअप रिचार्ज करना, रिपेयर करना मोबाइल की, मोबाइल का आप जानते ही हैं कनेक्शन लेना, ये सब नए पुराने मोबाइल सेल परचेज बहुत दुकानें हैं। फोटो स्टेट है ना, ई मित्र जैसा काम, स्कूल कॉलेज के फार्म भरना, ये बहुत कॉमन है, हर गांव में आजकल उपलब्ध है। तो हम उत्पादन के बारे में कुछ सामान्य बातें इन दोनों प्रकार की क्रियाओं पर विचार करेंगे। तो ये हमने अभी तक क्या पढ़ा, पालमपुर गांव का परिचय, कृषि प्रधान गांव कह सकते हैं। हम कहते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, उसी तरह से हम कह सकते हैं कि जिस गांव की हम चर्चा अभी कर रहे हैं पालमपुर, वो भी एक कृषि प्रधान गांव है। ठीक है, उत्पादन का संगठन यहाँ कैसा है इसकी बात चलेगी। अब उत्पादन का उद्देश्य, क्यों उत्पादन कर रहे हैं? केवल मात्र उत्पादन करने के लिए थोड़ी उत्पादन होता है, नहीं। उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित करना है जिनकी हमें आवश्यकता है। वस्तुओं सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीजें आवश्यक हैं। डियर स्टूडेंट्स, बहुत अच्छी तरह मेरे साथ बने रहिए। वस्तुओं जैसे पेन और ये टेलीविजन, ये बोर्ड मेरा वस्तु है, और सेवाएं कौन दे रहा है? सेवाएं मैं दे रहा हूं। ये सेवाएं हैं, फिजिकल नहीं है, ये भौतिक कुछ भी नहीं है, सेवा है। ठीक है, सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीजें आवश्यक हैं, अति आवश्यक हैं अर्थशास्त्र में। क्या है? पहली आवश्यकता है भूमि तथा अन्य प्राकृतिक साधन, कौन-कौन से, जैसे जल, वन, खनिज। चलो एक बात है। दूसरे नंबर की आवश्यकता है हमारी श्रम, यानी जो मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं वो क्या है, सेवा तो है लेकिन वो मैं श्रम कर रहा हूं, अर्थात जो लोग काम करेंगे, जो भी व्यक्ति पढ़ा रहे हैं, श्रम कर रहे हैं। कुछ उत्पादन क्रियाओं में जरूरी कार्यों को करने के लिए बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे कर्मियों की जरूरत होती है, डिपेंड करता है भाई। जैसे कि जीप चला रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई की आवश्यकता शायद नहीं है। ठीक है, दूसरी क्रियाओं के लिए शारीरिक कार्य करने वाले श्रमिकों की जरूरत होती है। खेती बाड़ी में शारीरिक कार्य होगा, अन्य कार्यों में भी जहाँ शारीरिक कार्यों की आवश्यकता है। प्रत्येक श्रमिक उत्पादन के लिए आवश्यक श्रम प्रदान करता है। श्रमिक वह है जो आके शारीरिक या मानसिक श्रम करता है, उत्पादन के लिए आवश्यक जो भी जैसा जरूरत है उत्पादन में सहयोग करता है। तो हमने कितनी चीजें देखी अब तक, याद कीजिए। पहला क्या कहा जा रहा है हमको? वस्तुओं, मैं इसको पूरा हाईलाइट कर रहा हूं आपके लिए, वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीजें आवश्यक हैं। भूमि बता रहे हैं, श्रम बता रहे हैं, ठीक है। तीसरी आवश्यकता भौतिक पूंजी है। भौतिक पूंजी इसलिए है कि मेरा टॉपअप अभी खत्म हो गया, कंपनी ने मेरा वो इंटरनेट और टेलीफोन सेवा बंद कर दी, ठीक है। जैसे ही मैंने टॉपअप किया मेरा मोबाइल का कनेक्शन वापस स्टार्ट हो गया। तो पूंजी की आवश्यकता हुई कि नहीं हुई मुझे? ठीक है, ये हो गई मेरी भौतिक पूंजी। और क्या भौतिक हो सकता है जिसको मैं छू सकता हूं? हुआ, भौतिक हो गई। अर्थात उत्पादन के प्रत्येक स्तर पर अपेक्षित कई तरह के आगत चाहिए मुझे। क्या आप जानते हैं भौतिक पूंजी के अंतर्गत हम कौन-कौन सी मदें आती हैं, किसको मानते हैं हम भौतिक पूंजी? सोचिए। औजार, मशीन, भवन, औजारों तथा मशीनों में अत्यंत साधारण औजार जैसे किसान का हल से लेकर परिष्कृत मशीनें, जनरेटर, टरबाइन, कंप्यूटर आदि आते हैं। औजारों, मशीनों, भवनों का उत्पादन में कई वर्षों तक प्रयोग होता रहता है। इन्हें स्थायी पूंजी कहते हैं। एक बार आपने जनरेटर ले लिया, कई साल चलता है, छोटी मोटी मरम्मत करते रहिए, चलता रहेगा। <coughs> टरबाइन ले लिया जो बिजली बनाने में काम आता है। कंप्यूटर या लैपटॉप या मोबाइल की भी एक लाइफ है, उतना तो वो चलेगा, ठीक है। औजार काफ़ी दिन चलते हैं। कई तरह की मशीनें हमारे काम आती हैं, घर में भी, बाहर भी, खेत में भी, है ना। मकान बन गया, भवन, है ना, तो काफ़ी समय तक चलेगा, थोड़ी बहुत रिपेयर वगैरह तो चलती है, ठीक है। तो ये मानती है हमारी अर्थशास्त्र स्थायी, ये बहुत समय तक काम आएंगे। कच्चा माल और नकद मुद्रा में हम, मैं इसको और सरल बना देता हूँ, कच्चा माल और नकद मुद्रा। अगर कोई कुर्सी टेबल का काम करते हैं गांव में, तो उनको कच्चे माल के रूप में क्या आवश्यकता होगी? लकड़ी की। लकड़ी लाएंगे, सुखाएंगे, करेंगे और फिर वो लकड़ी या डेस्क या टेबल बनाएंगे। तो भाई कच्चा माल लाने के लिए भी तो पैसा कैश चाहिए। अगर शहर से लकड़ी लेके आते हैं या गांव से ही खरीद रहे हैं तो कुछ तो कुछ तो भुगतान करना पड़ेगा, तो पैसा कैश चाहिए।
अगर दो दिन बाद भी दे रहे हैं तो भी पैसा तो देना पड़ेगा, नकद यस देना पड़ेगा। तो नकद मुद्रा की बात करते हैं। उत्पादन के लिए कई प्रकार के कच्चे माल की आवश्यकता होती है। जैसे समझ लीजिए, बुनकर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला सूत, कुम्हार द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली मिट्टी। उत्पादन के दौरान भुगतान करने तथा जरूरी माल खरीदने के लिए कुछ पैसों की आवश्यकता होगी, हर व्यक्ति को होगी, चाहे वो हमारे बड़ई हैं, चाहे वो कुम्हार हैं, कोई भी है। कच्चा माल तथा नकद पैसों की क्या कहते हैं हम लोग? कच्चा माल तथा नकद पैसों को कार्यशील पूंजी कहते हैं, क्योंकि ये इमीडिएट तुरंत काम करती है। औजारों, मशीनों तथा भवनों से ये भिन्न ये चीज़ें उत्पादन क्रिया के दौरान समाप्त हो जाती हैं। भाई लकड़ी क्या बन गई? कुर्सी के रूप में परिवर्तित हो गई, उन्होंने उसे आगे बेच दिया। बुनकर ने रुई खरीदी, कपड़ा बुना और कपड़ा बुन के आगे बेच दिया। ठीक है, तो ये हम समझ गए। क्या समझ में आया हमारा? क्या औजार, मशीन, भवन लंबे समय तक चलते हैं, कंप्यूटर लंबे समय तक चलता है। कच्चा माल लाए, उसको कन्वर्ट किया, उसको बदला, उसका रूप बदल गया और आगे हमने उसमें पैसे डाले, क्रियाशील पूंजी, कार्यशील पूंजी लगाई और हमारा काम हो गया। कच्चे माल से पक्का माल बन गया और वो बिक गया आगे जाके। तो रॉ मटेरियल यानी आप कहेंगे कि यह खत्म हो गया, क्रिया के दौरान समाप्त हो गया वो। अब लकड़ी की चेयर बन गई, लकड़ी से कुर्सी बना दी गई। कारखानों में मशीन पर कार्य करते श्रमिक कुछ इस तरह से हमारी किताब में दिया है। चित्र में उत्पादन में प्रयुक्त भूमि, श्रम और स्थायी पूंजी की पहचान आपको सब दिखाई दे रहा है। इस पर तो ये काम कर रहे हैं तो ये तो कच्चा माल हो गया जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। ये हमारा श्रमिक वर्ग हो गया, समझिए। ये जो आप देख रहे हैं मशीन जैसे कुछ दिख रही है, ये स्थायी हो गई, ठीक है। और ये जो पीछे आप देख रहे हैं बिल्डिंग जैसा कुछ मकान टाइप है, वो हमेशा रहेगा। और भूमि पर तो खड़े हुए हैं, कोई हवा में तो खड़े हो नहीं सकते, तो हम कहाँ हैं? भूमि, ये तो चाहिए, जमीन हर जगह है, ठीक है। तो ये चारों, और ये सब चीज़ कैसे संभव हुई है? पैसे से। ये सब जो भी कच्चा माल आया है या मशीनें आई हैं या बिजली की सप्लाई आ रही है, तो हम सबका पैसे का भुगतान कर रहे हैं ना, तो ये सब चीज़ें परिवर्तित होके फाइनल गुड बनेगा, कपड़ा बन जाएगा, ठीक है। एक चौथी आवश्यकता होती है, एक चीज अभी रह गई, क्या है? आपको स्वयं उपभोग हेतु या बाजार में बिक्री हेतु उत्पादन करने के लिए क्या चाहिए? भूमि पहले नंबर पे, श्रम और भौतिक पूंजी को एक साथ करने योग्य बनाने के लिए क्या चाहिए? ज्ञान और उद्यम की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, हमने माना क्या चाहिए? भूमि।
फिर श्रम, फिर भौतिक पूंजी हमने बात की, लेकिन इन तीनों को एक जगह लाने वाला एक व्यक्ति है, कौन है? आपकी बुद्धिमानी, ज्ञान आपका, और उसके साथ मेहनत, परिश्रम भी है। इन चारों को मिलाना पड़ेगा, जब जाके शायद ये पेन बना होगा, जब ये बोर्ड बना होगा। आजकल इसे मानव पूंजी का नाम दिया गया है, ज्ञान और उद्यम को। मानव पूंजी के विषय में और अधिक अध्ययन हम आने वाले चैप्टर में करेंगे। अभी इतनी बात को आगे चलते हैं। उत्पादन योग्य हमको भूमि चाहिए, उत्पादन के लिए भूमि, श्रम और पूंजी को संयोजित करके संगठित कोई एक व्यक्ति करता है, जिन्हें उत्पादन के कारक कहा जाता है। इसको बहुत अच्छी तरह समझिए, वापस सुनिए मेरी बात को। उत्पादन, भूमि, श्रम और पूंजी को संयोजित करके एक करते हैं, संगठित। क्या होता है? जिन्हें उत्पादन के कारक कहा जाता है। पालमपुर की कहानी को पढ़ने के क्रम में हम उत्पादन के प्रथम तीन कारकों के बारे में और अधिक जानकारी अभी इकट्ठी कर रहे हैं। सुविधा के लिए इस अध्याय में हम भौतिक पूंजी को पूंजी कहेंगे। अभी हम भौतिक पूंजी को इस थोड़ा सा नया है विषय हमारे लिए, हम इस पूरी बात को भौतिक पूंजी ना कह के केवल एक शब्द पूंजी कहेंगे, ठीक है। एक चौथी आवश्यकता भी होती है। अगर हम इस बात, इस स्लाइड की बात करें तो हमें क्या समझना है? लैंड यानी भूमि, लेबर यानी श्रम, पूंजी कैपिटल हो गई इंग्लिश में बोलते हैं, पैसा चाहिए, क्रियाशील पूंजी हमने देखी। और एक होता है एंटरप्रेन्योर यानी ऑर्गेनाइजर, जो इन सबको मिला रहा है, उद्यमी। हमने अभी ज्ञान की बात की, ज्ञान चाहिए उसमें और उद्यम चाहिए, दोनों चीज चाहिए। मतलब वो कैसा व्यक्ति होगा? मानसिक श्रमिक या इंटेलिजेंट होगा, आप लोगों की तरह पढ़ा लिखा होगा और फिर भी वो काम जानता है सारा का सारा, वो इन तीनों को मिलाएगा। तो हम क्या कहते हैं, इंग्लिश में भी सुन लीजिए, land, labour, capital, entrepreneur. Hindi में क्या कहेंगे? जमीन यानी भूमि बोलते हैं, श्रम, पूंजी और उद्यमी। तो ये चार हमारे जो ज़रूरी हैं, ये चार हमारे पढ़ने का उद्देश्य कौन सा है, इस पालमपुर के गांव के माध्यम से हम ये समझने की चेष्टा कर रहे हैं।